जो विरोधी लोग थे कि वोट इनके पास है, नोट हमारे पास है, इनकी वोट को नोट से खरीद लेंगे, लोग तंतराने नहीं देंगे, आपने लोग तंतराने के बाद इन लोगों पर भरोसा किया, हर पांस साल बाद आप वोट देते हो, कभी इन से पिटके इनको वोट एह मेरे लोगो वोट का अधिकार, सक्ती का अधिकार है, सक्ती का सोतर है, दोनों खेल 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 रहे हैं, कि कैसे आपका बेकूब बना, कब तक लुटते रहोगे, कब तक बिटते रहोगे, ये एक ता बन गई है, इसको रोकने के लिए सड्यांतर होंगे, लेकिन इसको कोई और नहीं रोक सकता रोकोगे तो आप उनको ये पता लगा कि मजबूत पहरेदार खड़े हो गए एक ताब बन गई है और परिवर्तन होके रहेगा ये राज तंत्र नहीं है कि राजा चंद लोग चुनके तै कर दें ये लोग तंत्र है जनता जिसे चाहेगी चाहे वो किसान के लिए नहीं मिली तो मैं जो चंद बाते आपसे कहूंगा आप उनको सुन लेना लेकिन मैं आपसे की वादा कर रहा हूं कि जब तक मैं इस किसान का मेरी कौम को कुर्सी पे बैठने के ताकत यहां राजिस्थान में हम लोग मिलके दोनों भाई नहीं ये देते तब तक मै आपको छोड़ के जाने वाला नहीं ये बाती आता है इस मंजपर उपर्तित भीम आर्मी आजास समाज पार्टी राष्टे लोकतांत्रिक पार्टी के सभी सम्मानी नेतागण हमारी पार्टी के प्रभारी अध्यक्ष और एक-एक हमारे कारेकरता परतियासी और आज इस लड़ते देखा आपके हक अधिकारों के लिए और लड़ने का होश्ला तो मंच पे भी दिखा देते हैं कभी-कभी मैं तो उनको मैंने तो ये जिम्मेदारी लिए कि मैं इनको रोकता रहूंगा अगर ये आप कभी भी लड़ेंगे तो ये आपके हकों के लिए लड़ेंगे आपके अधिकारों के लिए लड़ेंगे आपके मान सम्मान के लिए लड़ेंगे ये फैसला करके हम इकठे हुए बाई हनुमान जी बेनिवाल आपका धन्यवाद आपने इस रेली में हमें आमंतिक किया बहुत कम समय में आपने बहुत बड़ी ताकतियां दिखाई सम्मानिस साथियों समय समय पे भारत की धर्ती पे जन्में सभी संतों गुरुवों महापुर्षों को नमन करता हूँ और जिनको मैं नेता मानता हूँ जिनमें राश्पिता जोती बाफूले, साहुजी महाराज, डॉक्टर बाबा साब अंबेड कर, सर छोटु राम, चोदरी चरण सिंग, महामनार राम सुर्फ वर्मा, मानेवर दीना महानावाल मिकी ऐसे बहुत सारे महापुर्फ, जिन्होंने अपना पूरा जीवन, हम कमजोर कमेरों को, किसानों को आगे बढ़ाने के लिए लगाया, उनके उस रास्ते को आगे बढ़ाते हुए, मैं और ये जब बैठे, चर्चा तो बहुत दिन से चल रही थी, दो घंटे में हमने अगर कोई बात की थी तो वो राजिंतिक नहीं थी, पूरे दो घंटे में एक ही बात हुई, कि राजिस्थान के युवा, राजिस्थान के किसान, यहां की बहने, माए, बच्चिया, यहां के बच्चे, यहां के बजुर्ग, इनका भविस्थे राजिस्थान में कैसे सवरे, इन मेरे आज भी याद है देश गुलाम था और डोक्टर बावा साम बेटकर और सर्चोटू राम इस बात के लिए लड़ रहे थे कि जिनको हासिय पर रखा गया वैवस्ता में उनको कैसे तरक्की दी जाए देश राजे रजवाडों के हाथ में था और देश में राजतंत्र था राजा महराजा जैसे चाते थे वैसे देश की जंता परजा सासित होती थी ना हक्त ना अधिकार जो राजा ने कह दिया राजा ने कहा दिन तो परजा ने कहा दिन राजा ने कहा रात तो परजा ने मान लिया रात और ये बहुत लंबे समय तक चलता रहा फिर एक ऐसा समय आया कि देश में लोकतंत्र आया देश में जब लोकतंत्र आया तो समस्या ये थी कि एक तरफ आर्थिक रूप से गैर बराबरी थी एक तरफ बड़े-बड़े महल और एक तरफ गरीबों की जोपडिया दूसरी तरफ समाजी का अधार पर गैर बराबरी थी छुबा छूत थ ति मैंने चौदरी कुमबारा मारिय के अंधोलन को पढ़ा कि किस तरह से उन्होंने लोगों को जगाने के लिए कितना काम किया और किस तरह से आपका नेत्र किया समाज को अपने पैरों पर खड़ा करने के लिए असर लड़ाई ये थी कि लोकतंतर तो आया था लेकिन पैसे वाले लोगों ने तै कि वोट इनके पास चला गया है वोट को रोकने के लिए भी सडियंत्र हुए कोई कहता वोट उसको मिलेगा जो पैसा वाला है कोई कहता उसको वोट का अधिकार मिले जिसके पास जमीन जायदात है कोई कहता उसको मिले जिसके पास वैपार है हमारे नेत जनता जिसे चाहेगी चाहे वो किसान का बेटा हो चाहे वो मैंद को कसकोम का बेटा हो चाहे वो गरीब का बेटा उसको आगे बढ़ाना चाहे तो बढ़ा सकती है तमाम साजिसों के बाद जब बाबा साम बेड़कर ने अपने चरचर बच्चों कुरवानी के साथ आपको वोट का अधिकार दिया तो लोगों ने कहा जो विरोधी लोग थे कि वोट इनके पास है, नोट हमारे पास है, इनकी वोट को नोट से खरीद लेंगे लोग तंत्राने नहीं देंगे, हमारे मा पुरूट घर से निकले, गली गली गए लोगों को समझाने का काम किया है, मेरे सीधे साथे लोगों अपनी ताकत को समझो, ये वोट आपको गुलामी के लिए नहीं मिली, ये वोट आपको बिकने के लिए नहीं मिली मेरे आज भी याद है मानवर काशी राम सहाब उन्होंने अपने जीवन की एक सुक्सुदाय लगा दी मगर मैं मानता हूँ परिवर्दन एक सतत पर क्रिया है चन्द दिनों में नहीं बदला हो सकता था ताकतवर लोगों ने रास्तों में कटनाईया लगाई आज जब हमारे थे रत चल रहा था सामने को रुकावट आ गई तो हनुमान जी बेनिवाल मुझसे बोले पत्रकार साथी भी वहाँ थे कि ये रत रुकेगा नहीं ये रत अब अगर रुकेगा तो जैपुर की कुर्सी में बैठ जाके रुकेगा तो वो बात मेरे दिल में आई कि कितनी कटनाईयों के बाद भी जो फैसले हमने लिए वो मजबूत होते गए हमारे मापरुस निकले लोग को जगाते रहे आज उस कारवा को उस एकता को जो नेचुरल एकता है मैं आपको दिल से कह रहा हूँ और मैं आपको चेतावनी के तोर पे भी कह रहा हूँ आज हमने एक जूट बनाया गाउं में रहने वाली क्योंकि शहर के अपेक्षा गाउं में हमारे ज़्यादा लोग रहते हैं उनके चेहरे पे खुसा लिया आई मुझे मेरे साथियों ने बताया कि जो कल तक डर रहे थे गाउं में उनको ये पता लगा कि मजबूत फैरेदार खड़े हो गए हैं एक ताब बन गई है और परिवर्तन होके रहेगा ऐसी ऐसी लहर जो जब चाई तो इसके विरोध में मैं चेतावनी के तोर पे कह रहा हूँ हो सकता है जाती के जड़कड़े करा दिये जाएं हो सकता है कि लोग को गुम्रा किया जाए यह हमारी मात्र सक्ती बैटी है आपके भविस्य का फैसला है अन्यत्त चार उस कौम पे होंगे जिनके पार राइंतिक सक्ती नहीं होगी और मैं नोजवानों से कहना चाहता हूँ अगर अपना उचित भविस्य से चाहते हूँ रोजगार चाहते हूँ 90 लाक वोटोर हो आप लोग राइस्थान में जो नोजवान है जो फैसला करेगा कि कुर्सी पे कौन बैठेगा मैं उन सब को कहना चाहता हूँ मैं एक नोजवान हूँ बेरोजगारी के दर्द को समझता हूँ और ये भी समझता हूँ कि किस तरह माबाब अपने बच्चे का पेट काट काट के आगे बढ़ाते जमीन पे किर्वी रखके और किसान का मेरी कौम से आता तो जानता हूँ हमारे तो सारे रास्ते बंद कर दिये हमारे लोग आर्मी में चले जाते थे तो अगनी वीर बनाके हमारा फ्यूचर खत्म कर दिया पुलिस में और फोर्स में जाते थे बर्तिया बंद है और जो भरतिया होती है पेपर लीग होता है सामूइक बस में बैठके बिना सकता के संडक्षन में नहीं हो सकता महंगाई बेरोजगारी ने कमर तोड़ दी है और आपको जान के आज चलिये होगा मेरे लोगो NCRB का डाटा कहता है कि महिला यहां सुरक्षित नहीं है इस पर देश को मजबूत और सुरक्षित हातों के जरुत है और जब मैं देखता हूँ तो कोई नजर नहीं आता, अगर कोई नजर आता है आपके रक्षा के रूप में, आपके शुरक्षा कबच के रूप में, तो वो मेरा भाई है हनुमान जी पे निवाल, जिसमे मुझे बरोसा है कि वो हर मुसीबत को अपने सीने पे लेके आपकी र मेरे पास समय कम हो, लेकिन रोज समय कम नहीं रहेगा, मैं आपकी गली-गली ढानी-ढानी आऊंगा आपको जगाने के लिए, और आपसे निवेदन करूँगा मेरे लोगों, अगर चाते हो कि नाशिर जुनेद के साथ जो हुआ, असगर के साथ जो हुआ, एसाई मीना जी क साथ जो हुआ, अगर चाते हो, इस सरकार को, PC सरकार को देखो जो आपसे कहेंगे, कि BJP के नाम पे हमें वोड़ दो, BJP आ जाएगी, आप याद करो, इंदर मेगवाल, जितेंदर मेगवाल, ओम्परकार रेगर, तूला राम गूजर, आप याद करो, कितने जुल्म हुए, और अगर कोई लड़ रहा था, लड़ना चेहता विपक्स गो, जो मुक्चे विपक्स है, आप बताओ, और अपने मन से बताना, क्या भी मार्मीय, हनवान जी बेनवाल की टीम किलाओ, कोई लड़ रहा था, किया हमारी वोट की कोई वेल्लू नहीं है, मैं आपसे कहना चाह आपने लोगतंत्राने के बाद अपनी शक्ति को नहीं समझा आपने लोगतंत्राने के बाद इन लोगों पर भरोसा किया हर पांस साल बाद आप वोट देते हूं कभी इन से पिटके इनको वोट देते हूं कभी इन से पिटके इनको वोट देते हूं एह मेरे लोगो वोट का अधिकार शक्ति का अधिकार है शक्ति का सोत्र है आपकी जो समस्याय है मैं एलाज करके कह रहा हूं भी ना अपने भाई से पूछे आपकी जो समस्याय आप लिखके दे जाओ मैं पूरे राइस्थान के वासियों से कहना चाहता हूँ अपनी समस्याओं को लिख के दे जाओ ये तुमसे जूटे मैनोपेस्टर लेके आते हैं रोजी रोटी के लिए वोट नहीं है रोजी रोटी तो मैनत कसकों में कमा के खाई लेते हैं हमने तो वो भी दिन देखे कि बहुत सारे लोग मैं राइस्थान की बात करूँ तो ये मेरी बात जान लो आपकी जो समस्याओं को लिख के दे जाओ उसी का मैनोपेस्टर बना देंगे और छे महिने में एक एक आपकी मांग पूरी करके दिखा देंगे टो आप मेरी बात को याद रखना यह राइस्थान एं इतने सरकार यह एकता बन गई है इसको रोकने के लिए सडिययन तो रहोंगे लेकिन इसको कोई और नहीं रोक सकता, चुर रोकोगे तो आप, और इसको ताकत दोगे तो आप, जितनी ताकत में आज आप यहां आए हो, आज से लड़ाई सुरू हुई है, खतम नहीं हुई, आज के बाद आपको करना यह है, कि आपको गाउं गाउं जाना है, इस एकता का ताकत दिखाना है और अपने कमजोर भाईयों के हाथ पकड़के उनको ये विश्वास दिलाना है कि बहुत हुआ बहुत दिन अलग अलग रहे और अलग अलग होके सताय जाते रहे अब समय बदल गया है उपर वालों ने हाथ मिला लिया है तो नीचे वाले भी हाथ मिला के ए आसलोगों में भी वोई बात कहता हूँ वोट का अधिकार आपकी तरक्की तै करेगा अगर आप चाहते हो कि नोजवान ठगे जाएं पेपर लिक हो भरतियों में घोटाले हो महिला ऐस्वक्षित हो यह महिलाए नहीं यह यह हमारे घर का सम्मान है, यह हमारी बेहन बेटिया है, हम तो किसान कमेरों के उलादे हम जानते हैं, हमने सिखा है देश के बोटर पे देश की रक्षा करना, और गाउं छेतर में अपनी बेहनों के इमान सम्मान की रक्षा करना, लेकिन आपने देखा, किस तरह से जुल्म ज जंता ये चाती है कि कोई किसान का बेटा, कोई मेहनत करने वाला बेटा यहां जैपुर की कुर्सी पे बैठे. आप से मैं पूछना चाहता हूँ कि जैपुर की कुर्सी पे अगर आपके बीच का वेक्ति बैठेगा, तो क्या आपको किसी के लिए किसी का आगे हाथ फैलाना पड़ेगा? आप खुद ही सोचो, जिसने बीना पावर के आपके लिए इतने लड़ाई लड़ी हों, अगर उसके हाथ में राइंतिक ताकत होगी, तो क्या होगा? वो आपको बहकाने का प्रयास करेंगे, आपको बाठने का प्रयास करेंगे, आपको लालत देने का प्रयास करेंगे, आपने देखा नहीं, जब से मोर्चे की सुखवाट हुई, कहीं की तो लिष्टे बदल गई हैं, कहीं की लिष्टों पे रिवी चल रहा है, कहीं गोष् चाहता हूं जिनकी सरकारे थी उनको गारंटी क्या जुरूते कर देते ना अगर आप नहीं कर सकते हैं यह मौका देखे देखो हमारे भाई को फिर आप बताना आपका पांस साल का काम और अग्छे महीने में जो करेंगे इतियास याद रखेगा कि किसी बहादूर ने ताकत सम माली है इसको इस बहादूरी को आगे बढ़ाओ गाओ गली गली जाके सेक्ता को बनाओ यह नीला और पीला एक जुठो के आगे बढ़े एक और सडियंत्र होगा मैं अपने सीनियर लोग को कहना चाहता हूं मीडिया के लोगों ने कहा इसलिए मैं हनुमान जी बेनिवाल का और उन्हें सात्यों का ध्यान आकर सित करूंगा वो कहते हैं दलीत और जाट का गटबंदन हुआ है जोट कि दलीत और जाट तो इसके पीलर है वो तो वो वो तो अपने कंदेवे बिठा के इस प्रदेश की सत्ता तक हनुमान जी बेनिवाल को लाने वाले है वो तो इसके लोकतंत्र ना होते हैं उसार आपकी गलियों में कोई नहीं आता मेरे लोगों आपसे बात कोई नहीं करता है ये वोट का आधिकार है जो ौप के पादेश के लाता में शुमारूं उसक्तान खत्रे में है तो यह स्थापी दल तो यही है क्यों खत्रे में आया यह 상황 क्योंकि उनको फर्क नहीं पड़ता कि गरीम की जिंदगी मोझाला कैसे आएका अगर वास्तिक्ता में चाहते हूं यह आज कि आज कि ए शिरब विदान सभा का लाइंस नहीं है हमने तैय कि उ संगर्सों के साई में घंगोर जवाली पलती है और इतिहास उधर जुक जाता है जिस ओर जवानी चलती है मैं इनको रोकता रहूंगा सिरफ इसलिए कि कहीं कोई किसी साजिस के सिकार ना हो जाए यह आदमी मन से बड़ा सचा है गुस्ता इसलिए करता है किरकेट अगर देखोगे तो समझ आएगा जो ओल राउंडर होता है ना वो सारी पीछ पे घूमता फिरता है कि कहीं से टीम लोड़ना पड़ जाए इसलिए अपने लोग को डाटता है ने दोनों हाथ उठागे बताओ जोर से आवाज जानी चाहिए वहां सचीवाले में जो सेकेटरी बैटेंडर सेकेटरी बैटें उनको पता लग जाए कि कोई भी साजिस करने से पहले याद रखना कि एक ऐसा वि बता हूं मैं आप आपकी सब हर रेली में आऊंगा खोब मैनत करेंगे और जो जो भी पीडी थे सोशी थे उसकी लड़ाई लड़ेंगे और असल मजा तब आएगा जब राइंच दिक्शक्ति आपके हाथ में आएगी